Welcome to Ishani videos. Naagin season six में नजर आने वाली हैं दो बड़ी नागिनें। अब आखिर में उनका नाम एम से स्टार्ट हो रहा है, जिसमें से एक नागिन फाइनलाइज की जा चुकी है एकता कपूर द्वारा। ये सारी अनाउंसमेंट तो आप सुन चुके होंगे, लेकिन इस बार हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं एक ऐसी खबर जिसको सुनकर आप खुश होने वाले हैं। जो दो ऐसे नाम सामने आए हैं वो लगभग लगभग कंफर्म बताए जा रहे हैं, वही आपको नागिन के तौर पर दिखाई देंगी। आखिर में कौन कौन से नाम हैं और कौन है यहाँ पर जो दो नागिनें जो कि आपको दिखाई देने वाली हैं नागिन सीजन सिक्स में, आपको बताते हैं इस वीडियो के अंदर। लेकिन उसको बताने से पहले आप सब एक लाइक जरूर कर दीजिएगा ताकि हमें अप्रिसिएशन मिले और हम आपको ऐसी ही रियल और इंटरेस्टिंग अपडेट हमेशा प्रोवाइड कराते रहें। बात करें पिछले सीजन की, तो पिछले सीजन में दो सीजन लगातार फ्लॉप गए हैं, जिसको लेकर अब यहां पर एकता कपूर ने अपनी नई स्ट्रेटेजी बनाकर इस बार काफी ज्यादा बेहतरीन तरीके से स्टोरी लाइन भी रखी है। उसमें से यहां पर पहली नागिन का नाम एम से बताया जा रहा है और यहां पर वो नागिन कोई और नहीं बल्कि महक चहल है। अब आखिर में इनका नाम कैसे सामने आया? जब एकता कपूर अनाउंस कर रही थी बिग बॉस सीजन 15 के स्टेज पर खड़ी होकर Naagin 6 के बारे में, तो उन्होंने यहां पर पहली नागिन से जुड़ी हुई कुछ बातें मेंशन की थी सलमान खान को कि आखिर में उसका नाम एम से शुरू होता है, वो आपके साथ में काम भी कर चुकी है और आप उन्हें बहुत अच्छे से जानते हैं। यानी कि अब बात अगर हम कहें महक चहल की, तो महक चहल सलमान खान के साथ में उनकी मूवी में काम कर चुकी हैं। हाल ही में जल्दी में वो उनके साथ में यहाँ पर काम करते हुए नजर आई थी, यानी उनके प्रोडक्शन हाउस के साथ में काम करते हुए नजर आई थी। और उसके साथ साथ यहाँ पर महक चहल का नाम एम से भी स्टार्ट हो रहा है और उसके साथ साथ एकता कपूर से काफी ज्यादा यहाँ पर कनेक्शन उनका बताया जा रहा है। तो महक चहल का नाम लगभग लगभग कंफर्म बताया जा रहा है कि मेन लीड के तौर पर दिखाई देंगी महक चहल, और यहाँ पर ये कंफर्मेशन बहुत जल्दी आप सबके सामने मिल जाएगी। बात करें दूसरी नागिन की, तो दूसरी नागिन यहाँ पर कोई और नहीं बल्कि रिधिमा पंडित बताई जा रही हैं। यानी कि अभी हाल ही में उनका इंटरव्यू हुआ था, जिन्होंने उसमें बताया कि उनका यहाँ पर बातचीत चल रही है, जैसे ही फाइनल होता है वो यहाँ पर अनाउंसमेंट कर देंगी। वैसे रिधिमा पंडित का नाम काफी ज्यादा बार लिया जा चुका है। इससे पहले भी सीजन में कई सारे फैंस ने उन्होंने डिमांड की थी कि वो रिधिमा पंडित को देखना चाहते हैं, तो इस बार चांसेस काफी ज्यादा है कि वो दिखाई दे सकती हैं सेकंड मेन लीड के तौर पर। तो आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हो खबर सुनकर कमेंट करके जरूर बताना, और चैनल पर नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना और भी रियल और इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए। Thank you.